प्रदेश में अब तक 3491 कोरोना पॉजिटिव सामने आ चुके हैं इनमें से 1916 मरीज पॉजिटिव से नेगिटिव हो गए हैं वह 1620 को अस्पतार से डिस्चार्ज कर दिया गया है जो प्रदेश के लिए रहत की खबर है साथ ये को और अच्छी खबर सामनी ये भी आई है वो ये है कि ICMR ने जैपूर के बाद जोतपूर के राज की मेडिकल कॉलेज को भी प्लाजमा थेरिपी से इलाज करने के ट्राइल की अनुमती दे दी है ऐसे में अब प्रदेश में दो सरकारी और एक नीजी चिकिस्ता संस्थानों में प्लाजमा थेरिपी के जरी इलाज करवाए जा सकेगा जिसको लेकर चिकिस्ता मंत्री ने कहा है कि प्रदेश में बहतरिन चिकिस्तिकिये प्रभंदन, सुईधाओं और डॉक्टर की महनस से मरीज तेजी से रीकवर हो रहे है इसी के साथ मंत्री ने ये भी बताया कि जैपूरिया के करोना मरीजों को RUHS और निम्स हॉस्पिटल में शिप्ट किया जा रहा है SMS अस्पिटल के मरीजों को अन्य जगहों पर शिप्ट करने की योजना के लिए उच अधिकारियों को निर्देश दिये है ताकि सामाने बीमारियों के लिए अस्पिटल का इस्तमाल किया जा सके और उन्हें यहाँ सभी सुईधाएं पहली की तरह मिलती रहे ट्राइल की पर्मिशन दिये ICMR में तो राजस्तान में सरकारिक शेत्र का तो यह दूसरा मेडिकल कोलेज होगा और टोटल जो प्लाजमा थेरेपी की सुईधा शुरू ही वो तीन जगह होगी है हमने मेडिकल कोलेज कोटा को बीकानेर को अजमेर को और उदेपूर को भी कहा है कि वो भी ICMR से इसकी स्विक्रती ले में ट्राइल की ताकि ज़्यादा जगह पर प्लाजमा थेरेपी की सुईधा हम डेवलप कर सके हैं राजस्तान में फुल इसमें से रिकवर हो गया है जो की शांदर परसंटेज है रिकवरी का राजस्तान में दिन प्रतिदी में रिकवरी तेजी से हुरी है और ये शुप संक्यत है कोरोना पर हमारी विजे प्राप्त करने की दिशा में हम लोग जो सामानी बीमारियों के लिए जैपूरी अस्पताल में सोमवार से एक भी कोविट पेशेंट नहीं रहेगा वहां सिर्फ सामानी बीमारी का इलाज होगा हमने अभी निम्स में और अरियो एचस में दो जगे पे कोविट के पेशेंट्स का ट्रीटमेंट का काम किया है अलांकि ओपीडी चरगभावन में भी चल रही है और एसमेस में भी अभी सिर्फ 179 कोविट पेशेंट्स हैं अभी उनमें से 94 तो संदिक्द हैं और बाकी पोज ज्यादा संक्यार नहीं है तो वहाँ के ऐड़ों को भी डिस इंफेक्ट करके और वहाँ पी इसपर विचार करने के लिए मैंने आज कहा हैको मां के प्राचांतास को और सेक्रिटिव Men महां थी मिल्यान